कि यहाँ पर बात कर रहे हैं और को बनाती है कि अधिक तरफ सबस्पेंशन के इसको बनाती और अपने खुथ के नाम से प्रोड का नाम रख देती है सिरफ सब्सक्राइब सब्सक्राइब ्ण है granddaughter के हैं परफ 5ड मेल अगर आप 5 मेल लें तो आपको साधे 22 मिली अपको कॉलिस्टीन सपरोवन डियरा ऑफ मैँ जो प्रकारसा इसको polymixin EV के नाम से जाना जाता है ठीक तो यह बैसिकली जायर से बात है छोटे बच्चों के लिए होता है बच्चों में चलता है बहुत सार इसके users होते हैं और यह भी जायर से बात है कि भाई यह bacterial infections में ही चलता है कहां कहां यूज करते हैं इसका यूज करता है अगन हो रही हो या किसी तरह का bacterial infection हो अब जायर से बाते और भी कई सारे आते हैं antibiotics और फ्लॉक्सों से नौर फ्लॉक्सों से पैने सिलीन दुनिया भर की चीज़ें आती हैं अमक्सणी सब आता है लेकिन इसका यूज कप किया जाएगा देखो यह जो कॉलस्टीन सालफेट है यह ज्यादतर मल्टी ड्रग रजिस्टेंस जब हो जाता है तब यूज कि जाता है क्योंकि जब डॉक्तर नहीं दिया वालों से फ्लॉक्सेम या लुद्ध नहीं मिल रहा तब उसको उसको कॉलस्टीन सल्फेट दीए जाएगा है अभी जो कोलिस्टीन सालफेट है यह अधिकतर वूपर में आता है एक आता दोस्तों कॉल्सटी मेथेट जो की इंजेक्शन और एक होता है कॉलिस्टिन सल्फेट यह और फोम में आप लिए विल रहता है तो यह बार नेमोनिया में चलता है नेमोनिया वे इसका यूज करते हैं तो अच्छे रिजल्स मिल जाते हैं और अगर ओवराल दिखा जात तो ज्यादा तर देखा गया कि ग्राम नेगेटिव ब बच्चे को किसी तला की कोई अलर्जी अगर है तो डॉक्टर को बताओ फिटनी की कोई प्रॉड़म है तो इसको यूज करना है बिल्कुल यूज करना ठीक है यह कोई इसका एक साइल इफेक्ट यह भी होता है कि खिटनी को डैमेज कर सकता है लेवर की कोई समस्या नहीं देना है पिलिया हो रहा है बच्चे को हैपिटाइटिस हो रहा है तो नहीं देना है प्रेगनेंसी ब्रेश्पिटिंग मदर्स के दो बात याद नहीं आती है क्योंकि वह एडल्स होते हैं अगर यूज करने के सोच नहीं किया जाता नौज्या बॉमिट जी में चलाएगा उल्टिया होंगी और डायरिया दस्त लगेंगे यह इसके साइट इफेक्ट्स में आता है और किड्नी डैमेज अब बात करेंगे दोस्तों इसका डोज क्या होता है डोज करने से पहले दोस्तों पतरना चाहूंगा कि अगर आपने हमारा दूसरा चैनल घ्यानियर शॉट्स और ग्यानियर ब्लॉक्स को आपने नहीं देखा तो प्लीस एक बार देखें और आपे सपोर्ट दिखाए अपना अब बात करें दोस्तों इसके डोज की तो डोज यह होता है कि इसको आप खाने के पहले ही दे सकते हो बच्चे को खाने के बाले दे सकते हो ठीक खाली या भ आपको तो इसके पर 5 ml में है 1.5.16 तो आपको 10 मिलीग्राम शिरब देना पड़े गा बच्चे को जो बच्चा 2-3 साल से उपर का है 3-4 सार आ है दूसके आप 10 ml दे सकते हैं तो उनकी बॉड़ी में 25 मिलीग्राम पहुंचेगा तो यह काम करना शुरू करेगा तो आई होप आप समझेगा वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज से अपना लाइक दिखाए और मुझे सपोर्ट करने मोटिवेशन मिलता है और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब क अच्छा लाइक वाला ओलो सब्सक्राइब करने मोटिवेशन मिलता है और मुझे से अपना लाइक बॉप हमारे अपना है करना मुझे मुझे।